मणिपुर के अंदरूनी इलाकों में आज भी, अभी भी लगातार फायरिंग जारी है, यानी कि एक और कुकी मिलिटेंट्स है। और ये जो आवाज आपको सुनाई दे रही है, ये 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 जो आवाज सुनाई दे रही है ये गोलियों की आवाज है, जो एक और यहाँ पर मणिपुर सरकार की फोर्सेस हैं, आर्मी वगैरह हैं, और दूसरी तरफ कुकी मिलिटेंट्स। और ऊपर वो देखिए चॉपर से लगातार निगरानी की जा रही है। कई जगह तो फोर्स को मूव करने के लिए भी उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके आगे बंकर्स हैं, इसके आगे फोर्सेस तैनात हैं, हमें इसके आगे आने, जाने की अनुमति नहीं है। लेकिन 3 महीने से ऊपर का समय हो चुका है और कई लोग अभी ऐसे हैं जो लगातार अपना घर छोड़ छोड़ के जा रहे हैं यहाँ से। और ये अभी ताज़ा स्थिति है, यानी कि 24 घंटे में यहाँ पर जो दुकानें थीं, जो मकान थे, उन्हें जला दिया गया है। इस इलाके में अभी बहुत सारी ऐसी जगह हैं जिन्हें खाली कर दिया गया है, क्योंकि सुबह से लेके शाम तक कब यहाँ पर फायरिंग शुरू हो जाएगी ये नहीं पता लगता है। शाम के समय जो लोग सामने रहते हैं वहाँ पर पुलिस की तैनाती है और साफ कह दिया गया है कि जितना लोग हो सकें इस रास्ते के आगे नहीं जाएं, मेन रोड तक ही रहें। मणिपुर पुलिस की ओर से लगातार फायरिंग हो रही है, ये अनाउंसमेंट किया जा रहा है और फायरिंग हो रही है कुकी और meitei समुदाय के बीच में लगातार बिष्णुपुर के इस इलाके में, जहां से गाड़ियां आपको आती दिख रही हैं ये लगातार, और जितनी भी दुकानें उन्हें बंद कराया जा रहा है। दोपहर से लेकर शाम तक लगभग यही आलम रहता है, जितनी भी दुकानें। और ये जो गोलियों की आवाज आपको सुनाई दे रही है ये दोनों समुदाय के बीच में हो रही इस समय फायरिंग है। ये जो लोग हैं अंदर से बाहर आ रहे हैं, जिनके घर हैं या फिर जिनके वहां पर ऑफिस हैं या दफ्तर हैं, वो तो सब ऑलरेडी, और लगातार ये अनाउंसमेंट जारी है ये ध्यान में रखते हुए कि यही वो इलाका है जहां पर पिछले 24 घंटे में आग लगाई गई है, इन्हीं सारी दुकानों को तोड़ा गया है। ये बिष्णुपुर का क्वाक्ता इलाका है जहां पर अलग-अलग समुदाय के लोग रहते हैं। और ये, ये, ये आवाज सुनिए, ये यहाँ पर खड़ा रहना भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि इसके चारों ओर इस पूरे रिहायशी इलाके को तो खाली करा दिया गया है, लेकिन इसके दूसरी ओर भी एम्बुलेंस वगैरह सब तैयार रखी गई है। मैं आपको यहाँ पे तस्वीर दिखा रही हूँ कि किस तरह से यहाँ पर लोगों को बैठा कर रखा गया है। एम्बुलेंस के साथ साथ सब तैयारी की गई है, क्योंकि लोगों को चोट लगती है या घायलों को यहाँ से हटाया जाए। इस रास्ते में पुलिस बूथ की तो तैनाती है, लेकिन पुलिस के साथ ये लगातार अनाउंसमेंट किए जा रहे हैं ये बताने के लिए कि यहाँ रहना सुरक्षित नहीं है। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ ManogyaLoiwal, क्वाक्ता, मणिपुर, ABP News.